Welcome to our channel novels by Husne Kanwal. अस्सलाम वालेकुम लिसनर, मैं हूं आपकी होस्ट लाइबा सुमैर और मैं हाजिर हुई हूं हुस्न कंवल का बहुत ही मज़ेदार सा और रोमांटिक सा novel Teri Sitamgari की एपिसोड 29 लेकर। तो आइए हम शुरू करते हैं। अगर बाद में तुम्हें पता चले कि दिल गलत इंसान के लिए धड़क रहा है तुम्हारा, तुम्हारा ई तो कोई और है, फिर फिर क्या करोगी? दिल भले ही लेफ़्ट पर हो मगर होता हमेशा राइट है। वो खासा जताते हुए जवाब देकर बेड पर आकर बैठी। ये खिड़की का शीशा किसने तोड़ा? वो फर्श पर बिखरे कांच और कमरे की खिड़की टूटी हुई देख परेशान होकर इस्तफसार करने लगी। मेरे अलावा और कोई है यहाँ? वैसे क्या मैं पूछ सकता हूँ ये क्या हरकत थी? दरवाज़ा अंदर से लॉक क्यों किया था तुमने? वो करीब आकर गुर्रा कर मुकाबिल हसीना को देख दपट वाले लहजे में पूछने लगा। मैं कुछ पूछ रहा हूँ अरीबा। इसे जवाब न देता देख वो पहले से ज़्यादा गुर्राहट के साथ अपनी बात पर जोर देते दांत पीसते हुए सवालिया अंदाज में गोया हुआ। मुझ पर लाजिम नहीं तुम्हारी बातों के जवाब देना। अब प्लीज़ मेरा दिमाग खाना बंद करो, मुझे सोना है, क्योंकि जाने तो मुझे तुम दोगे नहीं। आखिरी जुमला खासा तंजिया लहजे में खा जाने वाली निगाह से घूरते हुए कहा। अब बात हार से कहीं ज़्यादा की थी। इसे अपने ई को ढूंढना था, वो भी सबूत के साथ, ऐसे सबूत जिन्हें वो सितमगर झुटला ना सके। वो नहीं जा सकती थी, कभी नहीं। जिस परदेसी से मिलने वो इतनी दूर चली आई थी, जबकि जानती ही क्या थी उसके मुताल्लिक। कोई सुने तो दीवाना कहे, भला जिसे कभी देखा ही नहीं उससे कैसी मोहब्बत। मगर उसे थी, वो भी मर मिटने वाली, उस पर जान लौटाने वाली, खुद को वार देने वाली। जब चारों तरफ सिर्फ अंधेरा था वो तब नहीं हारी, तो अब जब उम्मीद की किरण सामने चमक रही थी, बल्कि यूं कहा जाए तो ज़्यादा बेहतर होगा कि आबोताब से जगमगा रही थी, तो वो कैसे पीछे हट जाती। ना ना ना, अब नहीं जाना इस परदेसी का मुल्क छोड़कर। इसने पक्का इरादा कर लिया था, अपने ई से मिले बगैर अब वापस नहीं जाएगी। इसे सबूत चाहिए था और वो लड़की सबूत ढूंढने के लिए बिल्कुल तैयार थी। उसकी बात सुनते ही मुकाबिल के हसीन चेहरे पर अगले ही लम्हे बड़ी सी मुस्कुराहट बिखर आई। शुक्र है तुम्हारी मोटी अकल में ये बात तो आई कि तुम यहाँ से जा नहीं सकती। वो उसके बराबर में बैठते हुए एक गहरा सांस हवा में खारिज कर चेहरे पर प्यारी सी मुस्कान सजाए गोया हुआ। लेकिन अब शायद आपकी मोटी अकल में नहीं आई मिस्टर ज़ैन, शौहर नहीं हैं आप मेरे। आपका मेरे कमरे में इस वक्त होना बिल्कुल भी मुनासिब नहीं, तो बराए करम अपनी तशरीफ़ का टोकरा लेकर बाहर दफ़ा हो जाएं, उससे कबल के मैं धक्के देकर निकालूं। वो दांत पीसते हुए एक एक लफ्ज़ चबा चबा कर उर्दू ज़बान में बोली।
तुमने अभी क्या कहा, समझ नहीं आया, मगर उम्मीद है अच्छा ही कहा होगा। वो मुस्कुराकर अपनी अंग्रेज़ी ज़बान में कहते हुए बेड पर लेट गया। आह, कितना नरम मुलायम बेड है। वो मुसलसल घूरी से नवाज़ रही थी इसे, मगर मजाल है इस बला के ढीठ पर ज़रा भी कोई असर रूनुमा हो रहा हो। अपने एक हाथ को सर के नीचे तकिए की तरफ लगाकर पुरसुकून अंदाज़ में आंखें बंद कर धीमी आवाज़ में गोया हुआ, जैसे सोने लगा हो। ज़्यादा एड़ा बनकर पेड़ा ना खाओ। मुझे अच्छी तरह पता है उर्दू ज़बान मुकम्मल आती है तुम्हें। अब हटो मेरे बेड से। वो मुंह बसोर कर चिढ़ते हुए उसे बेड से उठने का हुक्म देने लगी। वो दानिस्ता तौर पर ज़ैन से उर्दू में बात कर रही थी। देखना जो था कि मुकाबिल कितना पानी में है। पता तो चले कि उर्दू आई तो आई कहाँ से इस गोरे को, जिसके मुताल्लिक इसका अपना कज़न फ़हद तक नहीं जानता और ना इसके घर वाले। भला ज़बान पर उबूरियत भी कोई ऐब है जो छुपा कर रखता है वो। लगता है बुखार ज़बान पर चढ़ना भूल गया या हो सकता है इतनी लंबी ज़बान है बेचारा थक गया हो चढ़ते चढ़ते। चढ़ ही जाता तो अच्छा था, कम अज़ कम खामोश तो होती। दुनिया जहां की बेज़ारी के साथ अपनी आंखें खोल कर लेटे हुए इस हसीना को देख मुंह बसोर कर कहने लगा। तुम जा रहे हो या नहीं? मुकाबिल हसीना ने गुर्रा कर सवाल किया। शौहर न सही बॉस तो अभी भी हूँ तुम्हारा, उसी का लिहाज़ कर लो। थोड़ी देर लेट कर खुद ही चला जाऊँगा। वो जाना नहीं चाहता था, बुखार अभी पूरी तरह उतरा नहीं था उस लड़की का। वो कहीं भी चला जाए उसी की फ़िक्र में घुलता रहेगा। सामने रहेगी तो कम अज़ कम दिल को तसल्ली होगी कि वो ठीक है। मासूमियत से लचकदार अंदाज़ में कहकर उसने आंखें फिर मूंद ली थीं। अगर तुम इस तरह बीच बेड पर लेटोगे तो मैं अपने पाँव क्या तुम्हारे सर पर रखूँगी? वो तंज़िया बरहमी से पूछने लगी। मैं तो बराबर वाले तकिए पर लेट जाऊँ, मगर तुम ही चिक चिक करोगी। वो आंखें खोल अपने हाथ की कोहनी बेड से टिकाकर हाथ के प्याले में अपना रुखसार रख लापरवाही से गोया हुआ। ठीक है, तुम लेट जाओ। उसने नरमी से मसनूई मुस्कान चेहरे पर सजाए उसे लेटने की इजाज़त दी, जिस पर वो बेयकीनी व हैरत से तेज़ी से उठकर बैठा। वाकई? क्रिस्टल सी चमकती आंखों में झलकती हैरत वो बआसानी पढ़ सकती थी। बिल्कुल। आराम से लेटो, तुम्हारा ही तो घर है। उसने दांत पीस कर तंज़िया कहते हुए अपना तकिया उठाया और उठकर उसी के सामने दरवाज़े की जानिब चल दी। कहाँ जा रही हो? वो उलझ कर सवाल करने लगा। जब तुम मेरे कमरे में सोओगे तो ज़ाहिर सी बात है मुझे तो लाउंज में ही सोना पड़ेगा ना। वो तंज़िया मुस्कुराहट चेहरे पर सजाए नरमी से जवाबदा हुई। अच्छा बाबा जा रहा हूँ, मगर दरवाज़ा लॉक मत करना अंदर से। वो हार मानने वाले अंदाज़ में कहता हुआ उठकर बैठा। क्रेन मंगा दूँ, अगर उठा नहीं जा रहा तो? उसका दिल ही नहीं था जाने का।
बैठ कर सर झुकाकर ऊँघने लगा। क्या मुकाबिल दिलरुबा नहीं जानती थी कि ड्रामे कर रहा है वो? तेज़ी से दोनों हाथ फोल्ड कर उस खूबरू नौजवान को घूरते हुए तंज़ का तीर चलाने लगी। पत्थर दिल औरत। वो मुँह बसोर कर शिकवतन बोला। औरत नहीं लड़की हूँ मैं। वो खासा जताते हुए उसके जुमले की तसहीह करने लगी। तुम्हें वाकई लगता है तुम अब भी लड़की हो? होंठ सुकेड़ कर उसे बगौर सर ता पाँव तनकीदी नज़रों से तकते हुए कहा। इस खूबरू नौजवान ने दानिस्ता तौर पर ख़दशा ज़ाहिर किया था। क्या मतलब? मुकाबिल की बात सुनते ही वो गड़बड़ाई। वही मतलब है जिसे समझ कर तुम्हारे गाल सुर्ख पड़ रहे हैं। वो खासा महज़ूज़ हुआ था इसके हसीन रुखसार को सुर्ख पड़ता देख। कुछ नहीं हुआ था हमारे दरमियान। मैंने उल्टी कर दी थी। मुझे याद आ गया है। इसने फ़ौरन ही बरहम से कहा। वो अलग बात है इसे कुछ याद नहीं आया था। बस आज उल्टी करते वक्त महसूस हुआ जैसे ये सीन पहले भी हुआ है। भरम से तो फ़क़त इसलिए कहा था कि मुकाबिल ख़ुद बताए कि उस रात हुआ क्या था। उसका अंदाज़ा सही निकला तो दिल से मनो बोझ उतर जाएगा। और कब याद आया ये? उसने तजस्सुस से इस्तिफ़सार किया। जब मैं उल्टी कर रही थी। दू बदू जवाब दिया। जिसे सुन उसने मज़ीद कुछ ना कहा और मुँह बसोड़ता हुआ उठकर कमरे से चला गया। ज़ैन का खामोशी से चले जाना इस बात का सबूत था कि इस रात कुछ नहीं हुआ था इनके दरमियान। अरीबा ने उसके चलते ही कमरे का दरवाज़ा बंद किया। फिर एक गहरा सांस हवा में खारिज किया। शुक्र है खुदा का, उस रात कुछ नहीं हुआ। वो बहुत शुक्रगुजार थी अपने रब की। उस लम्हे पहली बार एहसास हुआ कि जो होता है अच्छे के लिए होता है। अगर ज़ैन इसे ज़बरदस्ती बाइक पर बिठाकर ना लाता तो उसे उल्टी ना होती और अगर उल्टी ना होती तो उसे कभी वो सीन दोबारा होता महसूस ना होता। कितना बड़ा बोझ उतरा था दिल से। ज़िना बहुत बड़ा गुनाह है जिससे खुदा ने उसे बचा लिया था। वो बता नहीं सकती थी कितना सुकून आ गया था रूह को ये जानने के बाद कि उसका ज़ैन से ऐसा कोई ताल्लुक नहीं जिसके लिए दोबारा उसके सामने निकाह की भीख मांगनी पड़े। उस लड़की ने ये तो देखा कि इस सितमगर ने निकाह से इनकार किया मगर ये गौर न किया कि चाहता तो फ़ायदा उठाता। कौन रोक सकता था उस लम्हे उसे जब वो ड्रग्स के नशे में खुद अपना आप उस पर फेंक रही थी। मगर उसने कोई नाजायज़ ताल्लुक कायम ना किया बल्कि हिफाजत की, इज़्ज़त की हिफाजत, इसकी आबरू की हिफाजत। क्योंकि रूह से इश्क करने वाले आशिक बातें जिस्मों की करते नहीं। ऐसा नहीं कि जिस्म की तलब ना थी, बिल्कुल थी। मर्द हो और तलब ना हो, ये कहाँ मुमकिन। वो भी मर्द है, उसे भी तलब थी लेकिन होशो हवास व दिली रज़ामंदी के साथ पाने की तलब थी। सिर्फ इस लड़की के जिस्म को नहीं। आलिम तो ये था कि पूरी रात सिर्फ इस हसीन दिलरुबा के वजूद को अपनी बाहों के हिसार में जकड़ कर उसके हसीन चेहरे को सोते हुए तकता रहा और यकीन करने की कोशिश करता रहा कि ये लम्हा सच है, हकीकत है, कोई ख्वाब नहीं।
अगला सीन। वो नाश्ता कर रहा था कि अचानक नज़र सामने से गुजरती लड़की पर पड़ी। उसका मुंह खुला का खुला रह गया था मारे हैरत के, जैसे कोई भूत देख लिया हो। अरीबा? इसे तो आधे घंटे में यहाँ से स्पेन के लिए रवाना होना था। फ्लाइट बुक थी उसकी। सारा सामान भी पैक कर लिया था। यहाँ तक कि वक्कार साहब को भी बता दिया था कि नाश्ता करते ही निकल जाएगा। अरीबा, कहाँ जा रही हो? फ़हाद तो अभी हैरानकुन नज़रों से उसे बाहर जाता देख ही रहा था कि महरीन ने पीछे से आवाज़ देकर उससे इस्तफ़सार किया। ऑफिस, और कहाँ? वो मुड़कर उसे देख लापरवाही से बोली। मगर ब्रो तो अभी तक सो रहे हैं, फिर तुम क्या अकेले जा रही हो? वो भी बगैर नाश्ता करे महरीन फ़िक्रमंद लहजे में पूछने लगी। पहले से कहीं ज़्यादा गहरा रिश्ता था अब इनका। अरीबा भाभी थी अब इसकी। हम्म, मैं सेक्रेटरी हूँ इनकी, साथ जाना ठीक नहीं लगता। ऑफिस के लोग देखकर बातें बनाते हैं। मैंने सबवे कार्ड बनवा लिया है, मैं आराम से चली जाऊंगी, तुम फ़िक्र मत करो। उसने नरमी से जवाब दिया। उसका जवाब सुनते ही सब उलझे थे, मगर हिम्मत किसी में ना थी कुछ पूछने की। ज़ैन ने कहा था कि वो अपने रिश्ते को टाइम देना चाहता है। बाकी सब अरीबा की बात से अंदाज़ा लगाने लगे कि शायद ज़ैन और अरीबा अभी लोगों पर अपने रिश्ते की हकीकत आश्कार नहीं करना चाहते और ना ही मियाँ बीवी की तरह अभी रहना चाहते हैं, क्योंकि दोनों अलग कमरों में सोए थे और ये बात घर का हर शख्स नोट कर चुका था। और नाश्ता? वो मुड़कर जाती इससे कबल ही महरीन ने आवाज़ लगाकर पूछा। ऑफिस में ही कर लूँगी। बुशरा बेगम और फ़हाद को नागवारी से देखते हुए संजीदगी से जवाब देकर जाने लगी। अच्छा, क्या पाँच मिनट रुक सकती हो? मुझे एक ज़रूरी बात करनी है सबसे। इसके लचकदार अंदाज में पूछते ही अरीबा ना चाहते हुए भी रुकी थी। ठीक है, मैं लाउंज में बैठी हूँ, तुम फ्री होकर आ जाओ। उसने असबात में सर हिलाते हुए कहा। तुम तो चली गई थी ना, फिर वापस क्यों आई? फ़हाद मज़ीद खुद को नॉर्मल नहीं रख पाया था। क्या वो ज़ैन के खातिर यहाँ रुकने के लिए तैयार हो गई थी या ई के खातिर? ये सोच ही उसे गुस्से से पागल कर रही थी। वो जानना चाहता था क्या वजह है कि वो वापस लौट आई। फ़ौरन ही नाश्ता छोड़कर लाउंज की जानिब आया था, जहां अभी वो सोफे पर बैठने ही वाली थी कि इस लड़के ने आकर गुस्से से इसका बाजू दबोचते हुए अपनी जानिब मोड़कर इस्तफ़सार किया। अपनी हदूद में रहो फ़हाद, मैं ख़रीदी हुई ग़ुलाम नहीं तुम्हारी। तुम्हें या किसी को भी मुझसे सवाल करने का कोई हक नहीं, समझे? कल रात वो डर गई थी, मगर अब नहीं। इसने फ़ौरन ही जज़्बज़ होकर फ़हाद का हाथ अपने बाजू से झटका। उसकी आंखों में शदीद कदूरत थी, जिसे देख मुकाबिल हैरान रह गया था। वो मज़ीद कुछ कह पाता कि महरीन और बाकी सब लाउंज में आए। साथ साथ ज़ैन भी सीढ़ियों से उतरकर डायरेक्ट लाउंज की जानिब आया।
हाँ भई बोलो, क्या बात करनी है तुम्हें हम सबसे? उमर ने संजीदगी से इस्तफ़सार किया। वो मुझे आप लोगों को बताना था कि मैंने और हारिस ने शादी का फ़ैसला किया है। हम हम इसी हफ़्ते शादी करना चाहते हैं। महरीन की बात सुनते ही सब हक्का बक्का हुए। आए दिन तो तुम्हारे बॉयफ्रेंड्स बदलते हैं, ये वाला दो माह क्या टिक गया, तुमने शादी का ही फ़ैसला कर लिया। अना फ़ौरन ही मुंह बसोर कर बोली। शादी कोई खेल नहीं है कि कल को तुम्हें पसंद नहीं आया तो बॉयफ्रेंड्स की तरह शौहर बदल लिया। पूरी ज़िंदगी का सवाल है। उमर उमर भी इसके फ़ैसले पर एहतजाज करता दिखाई दिया। हाँ ठीक कह रहा है उमर, शादी बहुत बड़ा फ़ैसला है। यूं अचानक शादी कर लेना ठीक नहीं। पहले ठीक तरह उसे जान तो लो, कुछ माह उसके साथ उसके घर पर रहो, फिर सोचना। बुशरा बेगम की बात सुनते ही अरीबा के कान खड़े हुए। ये कैसे लोग हैं जो निकाह पर ज़िना को तरजीह दे रहे हैं? शादी को क्यों इतना मुश्किल बना दिया गया है कि रिलेशनशिप जैसे हराम फ़ैल में लोगों को रहना आसान लगने लगा है। शायद वाहिद एक जायज़ तरीका है लड़का लड़की के लिए अपने जिस्मा शादी एक वाहिद जायज़ तरीका है लड़का लड़की के लिए अपनी जिस्मानी व नफसानी ख्वाहिशात को पूरा करने का। मगर मुआशरे ने तलाक के खौफ को इतना हवा दे दी है कि लोग शादी करने से डरने लगे हैं। इन्हें रिलेशनशिप में रहना आसान लगता है क्योंकि इसमें कोई तलाक का खौफ नहीं, कोई आपको तलाक याफ्ता नहीं कहेगा, आपकी कोई बदनामी नहीं होगी। बाहर ममालिक में इस वक्त इस नई बिगाड़ वाली सोच से लड़ना भी किसी जहाद पर जाने से कम मुश्किल काम नहीं। ये कैसी बातें कर रहे हैं आप लोग? अगर वो शादी करना चाहती है तो बजाय सपोर्ट करने के आप उसे ज़िना की जानिब धकल धकेल रहे हैं। अरीबा मज़ीद खामोश ना रह सकी। उसने सबके दरमियान में खड़े होकर पुरज़ोर अंदाज में एहतजाज बुलंद किया। ज़ैन चुप कराओ इसे। बुशरा बेगम तेज़ी से भपर कर चीखीं। उनका बस नहीं चल रहा था कि इस लड़की का हश्र कर दें जो ना सिर्फ उनके बेटे को लेकर उड़ी है बल्कि घर के मामलात में अब दखल अंदाजी करना भी शुरू कर चुकी है। फ़हाद को बुशरा बेगम की बात बहुत अजीब लगी। अगर इन्हें अरीबा को चुप कराना था तो ख़ुद कराती, ज़ैन से क्यों कह रही थी? मॉम, मुझे भी लगता है कि हमें महरीन के फ़ैसले को सपोर्ट करना चाहिए। ज़ैन ने उसके बात की तायीद क्या कर दी, अना व बुशरा बेगम के तो तन बदन में आग भड़क उठी। इस लड़की की तायीद कैसे कर सकते हो तुम? देखो तो सही किस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर रही है ये। अना फ़ौरन ही भपर कर बोली थी। तो आप इस तरह रिलेशनशिप में रहना जायज़ समझती हैं? अगर अना सामने से इस मौजू पर बहस करने आई थी तो उस लड़की ने भी आड़े हाथों लेना ही बेहतर समझा।
हम मोहब्बत करते हैं एक दूसरे से। ऑफिशियल बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड्स हैं हम। अना खासा जताते हुए गोया हुई। मोहब्बत करने या ऑफिशियल का रिलेशनशिप में टैग लगा कर लेने से आपका अमल जायज़ करार नहीं पा जाएगा। अना मैम, इसने ने, इसने नरमी से मगर टिका के जवाब दिया था। ज़हन व फ़हद दोनों बखूबी वाकिफ़ थे कि अरीबा अकेले सबसे लड़ने के लिए काफ़ी है, वो खुद ही संभाल लेगी। इसीलिए खामोशी से खड़े बहस बढ़ती देख रहे थे। तुम छोटी सोच वाले लोग हो, मैं तुम्हारे मुंह नहीं लगना चाहती। अना जलील करने पे उतरी। आप कितनी भी बड़ी सोच कर लें, कितने भी यूनिक नाम दे लें, हम इस्लाम मानने वालों के नज़दीक निकाह एक वाहिद जायज़ तरीका है लड़का लड़की के दरमियान जिस्मानी ताल्लुकात कायम करने का। इसके अलावा हर तरीका ज़िना के ज़िम्रे में आता है। आप ज़हीन हैं, खुद डिसाइड कर लें आप कहाँ खड़ी हैं। इसने मफाहमाना अंदाज में बड़ा गहरा तंज़ कर दिया था। तुम्हारी इतनी जुर्रत! अना का पारा आसमानों से बातें करने लगा था। इसके और बुशरा बेगम के ख़यालात ज़्यादा जुदागाना ना थे अरीबा के मुताल्लिक। बहुत खार खाती थी वो उस सादी सी दिखने वाली लड़की से। इसे अपने आगे जलील गुमान करते थप्पड़ मारने के लिए हाथ बुलंद किया। वो लड़की इसे हाथ उठाता देख डर कर आंखें मीच गई। इसने महसूस किया वो डर जाती है अब, अगर कोई इस पर आवाज़ बुलंद करे या हाथ। माजी में पहुंची तकलीफ़ इसे ज़हनी तौर पर कमज़ोर कर गई थी। यकीनन मुकाबिल थप्पड़ जड़ देती बग़ैर किसी की परवाह किए कि अचानक उसका हवा में बुलंद हाथ किसी ने अपनी मजबूत गिरफ्त में लेकर रोका। सोचिएगा भी नहीं। फ़हद मरा नहीं है अभी। माना शदीद नाराज़गी थी, मगर इसे कोई तकलीफ़ पहुंचाए वो भी इसके सामने, ये कैसे बर्दाश्त हो। वो जान न ले ले तकलीफ़ पहुंचाने वाले की। आंखों में अंगारे भरे अना को देख दांत पीसते हुए वार्न किया कि हद में रहे। ज़ैन शदीद रंजीदा सा हो गया था इस लम्हे। वो देर से आया इसलिए अरीबा से दूर खड़ा था। अना को हाथ हाथ उठाता देख वो भी बचाने आगे बढ़ा था, मगर फ़हद करीब होने के सबब सिबकत ले गया। क्यों हमेशा मैं दूर होता हूँ और फ़हद पास। दिल में अजीब सा दर्द उठा था। इसे चुभने लगा था फ़हद का अरीबा के करीब खड़े होना। वो हसीन दिलरुबा आंखें मीचे खड़ी थी। फ़हद के जुमले सुन इसने हिम्मत की आंखें खोल देखने की। जब आप डर जाएं और दिली तौर पर चाहते हों कि कोई मदद करे, ठीक उसी लम्हे कोई बिन कहे आपका साहिबान बन जाए, आपका मुहाफ़िज़ बन जाए, आपके लिए दूसरों से लड़ जाए, आपके सामने आकर खड़ा हो जाए, तो वो शख्स कितना ही जहर क्यों ना लगता हो, दिल में अपना नरम गोशा पैदा करने में कामयाब हो ही जाता है। वो भी हो गया था जब देखा कि फ़हद ने उसे बचाया है। नीम शहद रंग आंखें अज़ ही इसकी मशकूर हुईं, जबकि कुछ फासले पर खड़ा हसीन नौजवान शदीद जल रहा था ये मंज़र देख। दिल जैसे जलकर खाकस्तर हो रहा था।
उसकी आंखें गम व गुस्से से सुर्ख होने लगीं। जल कर वो तेज़ी से बगैर कुछ कहे बाहर चल दिया था। फ़हद उलझा हुआ था कि वो अरीबा को बचपन से जानता था। कोई डरपोक या सहमी सहमी रहने वाली लड़की कभी ना थी वो। वो तो बहुत निडर व बहादुर लड़की थी। फिर वो अचानक डरने क्यों लगी थी? क्यों वो अना से डर गई? क्यों कल रात वो इससे डर गई थी? ऐसा भी क्या हुआ है इसकी ज़िंदगी में जो इतनी। अना? उमर ने भी गुर्रा कर इसका नाम लिया, जैसे वार्न कर रहा हो कि ना भूलो अरीबा कौन है और इसका क्या मुकाम है इस घर में। आप लोग प्लीज़ लड़ना बंद करें। मैं शादी करना चाहती हूँ और ये मेरा और हारिस का बहुत सोच समझ कर किया जाने वाला फ़ैसला है, इसलिए प्लीज़। महरीन ने सबको संजीदगी से अपना फ़ैसला सुनाया था। ठीक है, अगर तुम दोनों बच्चों ने फ़ैसला कर लिया है तो हम अब क्या कह सकते हैं। वैसे भी ये तुम्हारी लाइफ है। बुशरा बेगम ने रज़ामंदी ज़ाहिर की। महरीन व उमर के वालिदैन इनके बचपन में ही कार एक्सीडेंट में इंतकाल कर गए थे। तब से बुशरा बेगम ने अपने बच्चों की तरह इनकी परवरिश की थी। शुक्रिया आंटी, महरीन मुसर्रत से कहते हुए उनके गले लगी। हारिस से कहे हारिस से कहो हो सके तो कल ही अपने वालिदैन को ले आए। वकार साहब के कहते ही वो खुशी से वकार साहब के कहते ही वो खुशी खुशी इस्बात में सर हिलाने लगी। तुम्हारी तो फ़्लाइट है ना? चलो मैं तुम्हें एयरपोर्ट तक छोड़ देता हूँ। वकार साहिब ने फ़ाहिद वकार साहिब ने फ़हद को अरीबा के पास खड़ा देख संजीदगी से कहा। नहीं शुक्रिया अंकल, महरीन मेरी छोटी बहन जैसी है, उसकी शादी छोड़कर नहीं जा सकता। अरीबा चली गई है यही सोचकर वो स्पेन जाने के लिए बखुशी राज़ी हुआ था। अब जबकि वो हसीन दिलरुबा यहीं रह रही है तो ये कैसे मुमकिन कि वो इसे तन्हा छोड़ जाए। इसे तो सिर्फ बहाने की तलाश थी जो महरीन के शादी के सबब इसे आसानी से मिल गया था। उसकी बात सुनते ही वकार साहिब ने मुंह बसोरा। अगर बस में होता तो ज़रूर इस लड़के को हाथ पकड़कर अपने घर से निकाल देते, मगर बस ही तो नहीं चल रहा था। हम्म वो इस बात में सर हिलाने लगे। अरीबा अभी तो मेरे बराबर में ही खड़ी थी, कहाँ गई वो? वकार साहिब से बातें करने लगा। इतनी देर में वो ऑफिस जाने के लिए घर से निकल गई। छोड़ कर चला गया, बेमुरव्वत इंसान। वो बाहर आई तो कहीं ना कहीं दिल को उम्मीद थी कि वो हसीन नौजवान इंतज़ार करता मिलेगा, फिर ज़बरदस्ती करके अपने साथ गाड़ी में बिठा लेगा। मगर बाहर तो आई तो पता चला कि वो सितमगर तो जा चुका था। वो अपना सा मुंह लेकर पैदल चलने लगी। फिर सबवे स्टेशन पर पहुंचकर ट्रेन से अपनी मंजिल तक पहुंची।
आज आपको पार्टी में जाना है, अपने नए बिज़नेस पार्टनर जैम सर के घर। वो एज़ अ सेक्रेटरी इसे आज का शेड्यूल बता रही थी। फिर अभी वो बोल ही रही थी, तुम साथ चलोगी मेरे? उसने अपनी जगह से उठते हुए तेज़ी से कहा। मैं मैं? मुकाबिल को करीब आता देख वो नासमझी से कहती हुई उससे दूरी कायम करने के लिए डेस्क के करीब हुई। क्यों? कोई अनोखी बात की है मैंने? वो हसीन नौजवान छोटी आंखें कर सपाट से लहजे में इस्तिफसार करने लगा। नहीं, नहीं तो। ठीक, मैं तैयार हो जाऊंगी। उसका खुश्क अंदाज देख मुकाबिल जम कर गोया हुआ। ज़ैन के साथ कारोबारी मुआमलात के होने वाली पार्टीज अटेंड करना उसकी जॉब का हिस्सा था और वो ये बात जानती थी। तैयार? क्यों किसी को सेड्यूस करना है तुम्हें? वो करीब आकर खड़ा हुआ। आईब्रो उचकाकर तफ्तीशी अंदाज में अपने दोनों हाथ इसके खूबसूरत वजूद के गिर्द डेस्क पर जमाते हुए पूछने लगा। इस हसीन दिलरुबा का रास्ता मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया था ज़ैन ने। लहजा खासा चुभता हुआ मालूम हो रहा था मुकाबिल को। उसे समझ नहीं आया अचानक ज़ैन को क्या हो गया है। कल रात तक तो बिल्कुल नॉर्मल बात कर रहा था। उसकी नज़दीकी के सबब वो हसीन दिलरुबा फ़ौरन ही गर्दन पीछे की जानिब गिराने लगी। मिस्टर ज़ैन, कैसी बातें कर रहे हैं आप? ज़रूरी तो नहीं कि तैयार किसी को सेड्यूस करने के लिए ही हुआ हो। वो एहतजाजन पूछ उठी। बिल्कुल, मैं तो रोज़ इसीलिए होता हूँ कि अपनी सेक्रेटरी को सेड्यूस कर सकूँ। ज़िंदगी में पहली बार लेट भी इस ज़िंदगी में पहली बार लेट सेड्यूस भी इसीलिए हुआ हूँ क्योंकि तुम्हारे क्योंकि तुम्हें करने के चक्कर में दो घंटे तक आईने के सामने खड़ा रहा आज, मगर अब लगता है बेकार ही दो घंटे ज़ाया किए। आखिरी जुमला दांत पीसते हुए अदा किया था। इसका लहजा शिकवा झलका रहा था, जबकि आंखें खफगी। अरीबा ने वाकई नोट नहीं किया था अब तक और ना ही करना चाहती थी। दिल पर तो वो सितमगर पहले ही गालिब है, अगर यूं हुस्न के जलवे दिखाएगा तो यकीनन हवासों पर भी गालिब आने में देर न लगेगी। शायद वो सितमगर वाकिफ़ नहीं किस कदर हुस्न से मालामाल व वजीहा मर्द था वो। उसे मज़ीद तैयारी की क्या ज़रूरत। वो घर में अपनी सादा सी सफ़ेद टी शर्ट और ब्लैक पजामे में भी क़यामत बरपा करता है उसके दिल पर, जिसे पहनकर यकीनन वो खूबसूरत लगने की कोशिश नहीं करता होगा, मगर वो फिर भी लगता है। अरीबा नहीं बसा बता सकती थी उसे कितना मुश्किल है उसे देखकर अपने दिल को धड़कने से रोकना, जो बावला हो जाता है उसकी नज़दीकी से, जैसे इस लम्हे हो रहा था। मिस्टर ज़ैन, मुझे तनख्वाह काम करने की मिलती है यहाँ, आपको देखने की नहीं, तो प्लीज़ मुझे मेरा काम करने दें। अपने बिखरते जज्बात पर काबू पाकर वो इशारतन दबे दबे गुस्से में रास्ता छोड़ने का कहने लगी।
ठीक है, तो आज से ड्यूटी चेंज कर रहा हूँ मैं तुम्हारी। आज से तुम्हारी ड्यूटी सिर्फ मुझे देखना है। उसके हाथ में पकड़ी नोटबुक एक हाथ से छीन कर डेस्क पर डालते, मुकाबिल के चेहरे के करीब अपना हसीन चेहरा लाकर भराई भराई आवाज़ में कहा, वैसे अगर देखा जाए तो बेस्ट ऑप्शन हूँ तुम्हारे लिए। फ़हाद से ज़्यादा अमीर हूँ मैं और यकीनन तुम्हारे ई से भी ज़्यादा ही होऊंगा। फिर क्यों नज़र अनायत मुझ पर नहीं पड़ रही? यकीन जानो, ऐसा कुछ नहीं जो मैं तुम्हें ना दे सकूँ। उसकी नज़दीकी से डर कर वो दूरी कायम करने के लिए पीछे की जानिब सर गिराने लगी थी, मगर वो जितना सर गिराती मुकाबिल इतनी ही नज़दीकी बढ़ाता। करीब से देखो मुझे। इसे मुसलसल खुद से दूर होने की कोशिश करता देख इसने डेस्क पर हाथ मारकर सारा सामान नीचे गिरा दिया और अगले ही लम्हे इसकी नाजुक कमर को पकड़कर इसे डेस्क पर बिठाया। फिर बिल्कुल करीब आकर खुद को बगौर देखने का हुक्म सादिर करने लगा। भला ऐसा कौन करता है? अरीबा उलझ कर रह गई थी इस सितमगर के अजीब रवैये पर। क्या मैं खूबसूरत हूँ? उसने नहायत इश्तियाक बेसब्रे लहजे में पूछा। हम्म वो नासमझी से उसकी कुर्बत के सबब आवाज़ हलक में ही कहीं गुम हो गई थी। मैंने पूछा है कुछ, वो जवाब देने पर जोर डालते हुए। मिस्टर ज़ैन, हम ऑफिस में हैं इस वक्त। प्लीज़ अपनी और मेरी इज्जत का ख्याल करें। इसकी नज़दीकी के सबब गला खुश्क पड़ रहा था, मगर खौफ भी लाहक था कि कहीं कोई आ ना जाए। अगर किसी ने देख लिया तो क्या इज्जत रह जाएगी इसकी। लोग तो इसे ही गलत ठहराएंगे, समझेंगे अमीर लड़के को फंसा रही है। अच्छा नहीं लगता तो साफ कहो, बात को टालने के लिए मौजू बदलने की कोशिश ना करो, मुकाबिल ने संजीदगी से कहा। उसके लहजे में दबी दबी गुर्राहट नुमायां थी। मिस्टर ज़ैन, बहुत हो गया, दूर हटें, मुझे उतरना है। इसे अपनी इज्जत बड़ी प्यारी थी, जिसे हर लड़की को होती है। खासा सख्ती से हुक्म सादिर किया। ज़ैन का बदला बदला रूप इसे परेशान कर गया था। अब वो लड़की क्या जाने सुबह से आग लगी हुई थी मुकाबिल के दिल में। और ना हटूं तो? उसके होठों के करीब अपने होंठ लाकर आंखों में आंखें डाल चैलेंजिंग अंदाज में इस्तफसार किया। जी तो मैं आप मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग novel पढ़ने के बाद अच्छे अच्छे से कमेंट्स दिया करें, रिव्यू दिया करें, जिससे जो है वो राइटर को हौसला अफजाई मिलती है और जो भी हो तनकीद हो जो भी हो आप लोगों को करनी हो आप लोग ज़रूर बताया करें। लेकिन।